आइए आप सभी का स्वागत है देखिए और सीखे The Knitting Channel में। तो मैं आज सबके लिए एक न्यू प्रोजेक्ट लेके आई हूँ। तो जिस इसके लिए हमें चाहिए इस तरह से प्लास्टिक वाली ग्लास जो होती है, ठीक है। अब ये क्या करना है कि यहाँ का जो दिख रहा है ये जो रिंग, इसे रिंग बनाते हुए हमें काट के निकालना है। जैसे मैंने यहाँ पे निकाल के रखा। अगर आप इस तरह से ना निकाल पाएँ तो इस तरह से चूड़ी भी ले सकती हैं, या तो फिर प्लास्टिक की चूड़ी ले, कांच की चूड़ी टूट भी सकती है। इस तरह से रिंग में काटते हुए देखिए मैंने इस कप को कुछ इस तरह से इसमें से निकाल लिया है, ठीक है। निकालने के बाद देखिए अब इसकी किस तरह से बुनाई करेंगे हम। इसे फेंकना नहीं है, इसे भी हम यूज़ करेंगे और इसे भी यूज़ करेंगे। अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए अब हम लेंगे फोर प्लाई ऊन लेंगे हम यहाँ पे। फोर प्लाई ऊन लेने के बाद यहाँ पे जो क्रोशिया नंबर हम लेंगे zero point three point zero M M crochet, बगल में फाइव लिखी हुई है। अगर आपके पास इस तरह का क्रोशिया नहीं है तो आप यहाँ पे बारह नंबर की क्रोशिया से भी इसे बना सकती हैं। सबसे पहले जो ये रिंग है हम इसकी चारों तरफ से इसको सिंगल क्रोशिया से बुनाई करते हुए हम इसे रिंग को पहले भर लेंगे, ठीक है। तो एक चेन बनाया हमने। चेन बनाने के बाद इस तरह से लेंगे और धागा को खींचते हुए अपनी ओर लाएंगे ऐसे। यहाँ सिंगल क्रोशिया के साथ इसे हम बांधेंगे। ऐसे लिए हमने, पहले इसे बांध लेंगे हम इस तरह से इसे बांधना है। अब यहाँ से नीचे से रिंग के अंदर से डालेंगे क्रोशिया और यहाँ से सिंगल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे और इसे बांधते हुए जाएंगे। पूरे रिंग को भर देना है आपको सिंगल क्रोशिया बनाते हुए, ज़्यादा लूज़ नहीं बनाना है आपको, ठीक है। इस तरह से लेते हुए भरते हुए जाएंगे और थोड़ा सा इसे सरकाते हुए जाएंगे, ठीक है। तो चलिए इस तरह से करते हुए पूरा हम रिंग को पहले भर लेते हैं, उसके बाद फिर आगे दिखाती हूँ। रिंग को भरने के बाद धागे को काट लेना है, फिर दूसरा प्रोजेक्ट बनाना शुरू करेंगे। इसमें कंप्लीट करती हूँ पहले। तो इस तरह से रिंग को हमने देखिए बना के कंप्लीट कर लिया है। अब इसे हम साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे बनाना शुरू करेंगे। तो इस तरह से दो उंगलियों के बीच में धागे को घुमाना है आपको। अब जो सेकंड वाला धागा इसे खींचते हुए अपनी ओर लाएंगे। अब यहाँ पे गोलाई में इस तरह से बनाने के बाद देखिए यहाँ चेन बनाएंगे एक, दो और ये तीन चेन। इस गोलाई के अंदर हमें डालते हुए टोटल हमें बारह डबल क्रोशिया बनाना है। इसे भी एक काउंट करेंगे हम। ये हमारी दूसरी डबल क्रोशिया हो गई, सॉरी थोड़ा सा गैप को छोटा कर ले ताकि बनाने में आसानी हो। दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया, इस तरह से करते हुए टोटल हमें बारह डबल क्रोशिया कर लेते हैं पहले। तो इस तरह से देखिए बारह डबल क्रोशिया हमने बना के कंप्लीट कर लिया। अभी ये जो छोटा सा धागा इसे पकड़ते हुए हम इस तरह से खींच लेंगे। अब यहाँ जो हमने चेन बनाई है देखिए सबसे पहले एक और ये दो और तीसरी वाली जो चेन है यहाँ पे इस तरह से हम स्लिप करते हुए पहले चेन से निकाल लेंगे इस तरह से। इसे हम इस तरह से और टाइट कर लेंगे। यहाँ से चेन बनाना शुरू करेंगे एक, दो और ये तीन चेन। पहली राउंड में हमारी बारह डबल क्रोशिया थी, इस राउंड में हमारी सेकंड राउंड में हमारे पास टोटल चौबीस डबल क्रोशिया आनी चाहिए, ठीक है? तो जहाँ हमने बुनाई किया है, एक चेन लिया है, इसी जगह पे डालेंगे और एक डबल क्रोशिया और कर लेंगे। तो दो डबल क्रोशिया होगी, फिर इसके नेक्स्ट वाले पे डालेंगे हम यहाँ पे, इस जगह पे डालेंगे हम, और यहाँ भी हम दो डबल क्रोशिया करेंगे। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया। अब हर एक चेन पे हमें दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए टोटल हमें चौबीस डबल क्रोशिया बनाना है, यानी ट्वेंटी फोर डबल क्रोशिया बनाएँगे। पहले राउंड में ट्वेल्व बनाया, फिर हम ट्वेंटी फोर डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो राउंड कंप्लीट करती हूँ पहले। तो देखिए सेकंड राउंड भी हमारी बन के कंप्लीट हो गई, जहाँ हमने तीन चेन सबसे पहले बनाए, यहाँ पे जाते हुए हम स्लिप स्टिच करते हुए इसे हम जोड़ लेंगे इस तरह से। अब यहाँ से चेन बनाएँगे हम एक, दो और ये तीन चेन। तीन चेन हमारी पहली डबल क्रोशिया होगी, सेम इसी चेन पे डालेंगे, एक डबल क्रोशिया और कर लेंगे। अब इस राउंड में हमें क्या करना है, पहले चेन पे दो डबल क्रोशिया बनाएँगे, सेकंड वाली चेन पे एक डबल क्रोशिया बनाएँगे, थर्ड वाली चेन पे दो डबल क्रोशिया बनाएँगे, यानी पहले में दो, फिर एक, फिर दो, इस तरह से करते हुए हम इस राउंड में डबल क्रोशिया बनाएँगे। पहले चेन में हमने दो डबल क्रोशिया बनाई, दूसरे चेन में एक, तीसरे चेन में दो, अब चौथी चेन में एक बनाएँगे, पांचवी चेन में दो बनाएँगे, एक और ये दो। ठीक है, इस तरह से करते हुए ये राउंड हम कंप्लीट करेंगे। तीसरा राउंड कंप्लीट हम कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे तीसरा राउंड हमने यहाँ पे कंप्लीट किया हुआ था। इस तरह से आपको तीन पीस बनाना है, दो प्लेन बनाना है आपको, एक ही कलर्स में, एक में आपको कलर चेंज करना है। जैसे मैंने देखिए यहाँ पे एक राउंड यहाँ पे बारह बनाया, इसका दो दूसरा कलर चेंज करते हुए यहाँ पे बारह का हमने यहाँ पे चौबीस डबल क्रोशिया कर लिया कलर चेंज करते हुए, ठीक है। फिर इसके ऊपर जो लाइन है हमने यहाँ पे बना रही हूँ, एक चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया, एक चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया, तो इस तरह से करते हुए दो हम एक कलर के बनाएँगे और एक में हम चेंज कर लेंगे। तो कलर इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर दिखाती हूँ आगे कि क्या करना है इसमें। तो यहाँ पे देखिए तीसरी राउंड हमारी कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पे जो है चेन है इसमें स्लिप करते हुए इसे हम जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। और फोर्थ राउंड देखिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे चेन बनाएँगे हम एक, दो और ये तीन चेन। तीन चेन बनाने के बाद क्रोशे पे धागा लेंगे। अब जो हम ये जो चेन है, चेन के दो भाग होते हैं, एक आगे की साइड एक पीछे की साइड। तो पीछे वाला भाग लेते हैं, यानी बैक लूप से हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे, ठीक है। इस तरह से हमें नहीं डालना है। चेन के दो पार्ट हैं, आगे और पीछे। पिछला भाग लेते हुए हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बना लेंगे। हर एक चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम। इस तरह से ये राउंड कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ कि क्या करना है। मैं राउंड घुमाती हूँ। इस तरह से करते हुए राउंड कंप्लीट कर लिया हमने। अब यहाँ पे जो तीन चेन हमने बनाई थी, सबसे पहली वाली चेन में जाएंगे और स्लिप करते हुए इसे हम जॉइंट कर लेंगे।
अब यहाँ से हम चेन बनाएँगे एक, दो और ये तीन चेन। तीन चेन बनाने के बाद इसी जगह पे डालेंगे और हम डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। एक डबल क्रोशिया और ये दूसरी डबल क्रोशिया। और जो चेन हमने बनाई थी तो टोटल हमारे पास तीन डबल क्रोशिया हो गई। क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब यहाँ से दो चेन छोड़ेंगे, एक और ये दो। तीसरे नंबर चेन पे फिर से हम एक ही चेन से तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया और ये तीन डबल क्रोशिया। <clears throat> फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे, एक और दो चेन छोड़ेंगे, तीसरी वाली चेन पे जाएँगे और यहाँ पे फिर से हम एक डबल क्रोशिया, दूसरी डबल क्रोशिया और ये तीसरी डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया कर लिए। इसी तरह से दो दो चेन नीचे से छोड़ते हुए तीसरी चेन में तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब एक और दो छोड़ना है, तीसरे वाले पे तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो राउंड इसी तरह से बनाते हुए यहाँ पे आके ज्वाइंट करेंगे। इस तरह से जो हमारी डिज़ाइन बन के आएगी बारह आएगी। देखिए तो यहाँ पे हमारी राउंड कंप्लीट होती है। ये जो डिज़ाइन है बारह बन के आएगी आपकी। अब यहाँ पे स्लिप करते हुए ज्वाइंट कर लेंगे हम इसे इस तरह से। अब यहाँ पे चेन बनाएँगे हम एक, दो और ये तीन चेन। तीन चेन बना लिया हमने। अब ये जो गैप आ गई, इस गैप के अंदर ही यहाँ से डालते हुए हम यहाँ बनाना शुरू करेंगे। एक डबल क्रोशिया, दूसरी डबल क्रोशिया और एक हमने तीन की चेन बनाई, तो तीन हो गई हमारे पास, तीन डबल क्रोशिया। क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब इस दो डिजाइन के बीच में जो हमारी गैप आई है यहाँ पे इस तरह से डालेंगे और यहाँ पे हम तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया और ये तीन डबल क्रोशिया। फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे, फिर यहाँ पे बनाएँगे। इसी तरह से करते राउंड कंप्लीट करेंगे और यहाँ आके इसे ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए सेकंड राउंड हमारी ये डिज़ाइन की कंप्लीट हुई। यहाँ पे तीसरी वाली चेन पे हम इस तरह से स्लिप करते हुए ज्वाइंट कर लेंगे। जहाँ ज्वाइंट करेंगे फिर उसी जगह से हम डिज़ाइन बनाना शुरू कर देंगे। तो यहाँ से चेन लेंगे एक, दो और ये तीन चेन। क्रोशे पे धागा लेंगे, यहाँ गैप है, इसके अंदर यहाँ पे डालते हुए हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया और ये दूसरी डबल क्रोशिया <clears throat> और एक तीन की चेन हमने बनाई। फिर क्रोशे पे धागा लेंगे, यहाँ पे बनाएंगे हम एक, दो और ये तीन। तो इसी तरह से करते हुए राउंड कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ कि राउंड आपको इतना कंप्लीट करना है ताकि हमारी ये कप इसमें एडजस्ट हो जाए। आप इस तरह से इसे डालते हुए देख सकती हैं, ठीक है। इसे इस तरह से डाल लें। डालने के बाद इस तरह से डालेंगे हम और डालने के बाद पूरा यहाँ तक इसे इस डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। समझ में ना आए तो इस तरह से नाप लें, यहाँ तक इसे कंप्लीट करेंगे, फिर दिखाती हूँ आपको। तो इस तरह से करते हुए देखिए ये हमारी लाइनें कंप्लीट हो गई। तो नीचे से हमने एक, दो, तीन लाइन बनाई थी, उसके बाद हमने आधे चेन में बनाया एक लाइन हर एक चेन पे डालते हुए एक एक डबल क्रोशिया तो टोटल यहाँ से एक, दो, तीन, चार हो गई, चार राउंड हो गई। उसके बाद ये डिज़ाइन हमारी डबल क्रोशिया वाली एक चेन में से तीन बार कि हमने एक बनाई, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, टोटल सात रो बनाई। आप अपने अनुसार देख लीजिए जिस भी नाप से बना रही है उसे पूरा कवर हो जाना था ये इतना। अब इसका नेक्स्ट राउंड किस तरह से बनाएंगे तो चलिए वो देख लेते हैं। इस तरह से लेंगे हम। अब इसे जोड़ना है सबसे पहले पहली वाली चेन से यहाँ पे जोड़ लेते हैं पहले इसे हम। अब यहाँ से चेन बनाएंगे हम एक, दो और ये तीन चेन। तीन चेन बनाने के बाद देखिए अब यहाँ पे आधे चेन में फिर से हमें बनाना है, यानी ये वाली बैक वाली चेन से हमें इस तरह से डबल क्रोशिया फिर से बनाना। हर एक चेन पे डालते हुए एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। चेन का पिछला भाग उठाएंगे और हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे। तो राउंड कंप्लीट करती हूँ और धागा तोड़ लेना है आपको। ये राउंड कंप्लीट करने के बाद चलिए कंप्लीट करती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से बनाने के बाद ये जो हमने लाइन बनाई है, अब इसे क्या करें, गोंद की सहायता से आप चाहे तो इस तरह से अंदर की ओर कर दें या फिर आप इस तरह से भी रख सकते हैं इसे, ठीक है। ऐसे रखने के बाद देखिए अब क्या बनाना है हमें। चलिए तो अब ये पार्ट बना लेते हैं, इसका पैर बना लेते हैं। तो एक पैर हमने बना के रखा हुआ है, सॉरी ये हाथ बना के रखा हुआ है और ये नॉर्मली पैर है, ठीक है। तो ठीक, आपको क्या करना है कि यहाँ बीच में आपको मैजिक रिंग बनाने के बाद टोटल बारह डबल क्रोशिया बनाना है। तो इस तरह से दो पार्ट आप अलग बना के रख लें। तीसरे पार्ट में हम पैर बनाएंगे, यानी टोटल हमें ये जो रिंग बनाना है चार बनाना है। तो दो हमने बनाया है, तीसरा ये है, चौथा मैं आपको बना के दिखाती हूँ। दो सिर्फ ऐसे रखेंगे, सिंपल रखना है इसे आपको, ठीक है। अब देखिए इस तरह से मैजिक रिंग बनाना है। सबसे पहले पीछे का धागा खींचते हुए अपनी ओर लाएंगे हम यहाँ पे इसे। अब यहाँ पे हम सबसे पहले एक, दो और ये तीन चेन बना लेंगे। तीन चेन बनाने के बाद इस रिंग के अंदर डालते हुए टोटल हमें बारह डबल क्रोशिया सबसे पहले बना लेना है। तो यहाँ पे हमने बारह डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है। इस धागे को इस तरह से खींचेंगे और सबसे फर्स्ट वाली चेन पे हम इसे स्लिप करते हुए जॉइंट कर लेंगे, ऐसे लिया हमने। अब इस वाली चेन से यहाँ पे लेंगे, स्लिप करते हुए पहली चेन से निकाल लेंगे। अब इस धागे को थोड़ा सा टाइट कर लेंगे हम इस तरह से। अब एक चेन बनाते हुए हम यहाँ पे धागे को काटना है आपको। अब देखिए धागे को हमने काट लिया। अब किसी भी चेन से आप यहाँ पे हम डालेंगे इसे।
चेन में डालना है आपको। अब यहाँ से बारह डबल क्रोशिया हमारे पास है तो बारह के ऊपर बारह डबल क्रोशिया बनाएँगे हम। तो एक, दो और ये तीन चेन ले लेंगे। नेक्स्ट वाली चेन पे डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से आपको करते हुए तीन राउंड बनाना है। ये हमारी पहली राउंड हो गई ब्लू कलर की, दो राउंड और हम बनाएँगे, ठीक है। तो टोटल हमें तीन राउंड हमें इस तरह से डबल क्रोशिया की बनानी है। उसके बाद इसके अंदर हमें कॉटन भरना है। इस तरह से रुई ले लेंगे हम, यानी अब इसे इसके अंदर भरना है, ठीक है। तो राउंड कंप्लीट करते हैं। तीसरा राउंड जैसे मैं देखिए बारह डबल क्रोशिया के ऊपर बारह बनाया तो एक, दो और ये तीन, तीन बनाने के बाद फिर दिखाती हूँ आपको। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा रुई लेंगे हम इस तरह से और इसके अंदर हम डालेंगे। तीन लाइन जब कंप्लीट हो जाए आपकी ये, तो इस तरह से डालेंगे हम, ज़्यादा नहीं डालना है आपको, ऐसे डाल लिया हमने इसे। अब यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया के साथ इसे हम बंद कर देंगे। चाहे तो आप यहाँ पे सुई धागे से भी बंद कर सकते हैं या फिर आप क्रोशिया से ही बंद कर ले इसे। ऐसे लेंगे, अब इस चेन में डालेंगे, अब इधर की एक चेन लेंगे हम, अब इस तरह से लेंगे और दो का एक बना देंगे। फिर लेंगे यहाँ पे और इसे सिंगल क्रोशिया लेंगे, इसे बाँध देंगे। फिर से सिंगल क्रोशिया लेंगे, दो चेन में डालना है आपको इधर और उधर से सिंगल क्रोशिया लेंगे, इसे बंद करना है। फिर से इस चेन में लेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाना है, इसे बांधना है। फिर लास्ट वाली चेन पे यहाँ पे लेंगे हम और इस तरह से इसे सिंगल क्रोशिया के साथ इसे बाँध देंगे और एक चेन बनाते हुए धागे को हम काट लेंगे। चलिए तब इसका आँख बना लेते हैं ये छोटा सा। तो इस तरह से लेंगे हम। सबसे पहले मैजिक रिंग बना लें आप इसे इस तरह से, छोटी उंगली में इस तरह से धागा घुमा लें आप। और यहाँ पे देखिए घुमाने के बाद एक चेन लेंगे। अब इस रिंग के अंदर डालते हुए टोटल हमें आठ सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये सात और ये आठ। इस धागे को इस तरह से खींच लेंगे हम। पहली वाली चेन में डालेंगे और स्लिप पे स्टिच करते हुए इसे हम जॉइंट कर लेंगे। एक चेन बनाते हुए धागे को काट लेना आपको। इस धागे को पीछे की ओर छुपा देंगे। अब यहाँ पे कोई एक छोटा सा बिंदी ले ले या फिर काला मोती ले ले और इसके बीच में लगा ले, ठीक है।
तो देखिए इस तरह से आँखें बनाने के बाद पहले हम इसे इस तरह से, अगर आपके पास ग्लू गन है तो फिर आप क्या करें कि दोनों सिल लें इस तरह से, दोनों आपस में पार्ट इस तरह से रखेंगे, दोनों सीधा भाग बाहर रखेंगे और दोनों का उल्टा पार्ट अंदर रखेंगे। इस तरह से करते हुए हम इसकी गोलाई में सिलाई करेंगे और बीच में से फिर हम रुई डाल लेंगे। इसके बाद हम इसकी सिलाई बंद करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम ग्लूगन से आँखें चिपकाएंगे। अगर आपके पास ग्लूगन नहीं है तो सबसे पहले क्या करें, आप एक पट्टी उठाएं, आप यहाँ पे दोनों साइड आँखें लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पे फेस बनाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पे एक छोटा सा नाक बनाएंगे। नाक बनाने के लिए आप क्या करना है, आपको पांच सिंगल क्रोशिया बनाना है मैजिक रिंग बनाते हुए। तो यानी यहाँ पे इसे लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पे हम फेस बनाएंगे सुई धागे की मदद से। अगर आपके पास ग्लू गन है तो आप ऊपर से इसे चिपका सकती है, नहीं है तो इसके बाद इसे सिलना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर मैं दिखाती हूँ सिल के। तो यहाँ पे देखिए इसके सारे पार्ट बन के रेडी है। दो हमने यहाँ पे इस तरह से हाथ बना लिए हैं। ये हमारे दो पैर बनेंगे जिसे आप सिल सकती हैं या फिर ग्लूगन से इसे चिपका सकती हैं, ठीक है। और ये इसका मैंने यहाँ पे देखिए आँख लगा ली और ये जो मैंने यहाँ पे इसकी नाक जो बनाई है इसमें मैंने मैजिक रिंग बनाते हुए टोटल हमने सिक्स सिंगल क्रोशिया बनाया है, ठीक है। सिक्स सिंगल क्रोशिया बनाते हुए इसे हमने जॉइंट कर लिया। अब ये छोटा सा जो इस पर घंटी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है यानी बेल, तो इसे मैंने पाँच सिंगल क्रोशिया बनाया है रिंग के अंदर, मैजिक रिंग के अंदर। उसके बाद मैंने जॉइंट नहीं किया है, पीछे से धागा निकालते हुए यहाँ पे जॉइंट कर दिया मैंने, ठीक है। और एक रेड कलर का धागा लेते हुए मैंने यहाँ पे इस तरह से छोटा सा यहाँ पे चेन बनाते हुए यहाँ पे एक डोरी बना ली है ताकि हम गले में बांधें और ये घंटी लगा सके इस तरह से, ठीक है। तो सब कुछ कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे इसकी फेस बना लेते हैं पहले हम। देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे फेस बनाना, पहले यहाँ से ले लेते हैं ऐसे बीच में से। पहले गांठ लगा लें। जब यहाँ निकालेंगे इसे बराबर करते हुए ऐसे कर लें। इस तरह से हमने बराबर कर लिया। अब यहाँ से इस तरह से फेस बनाएंगे हम, इधर से लेंगे, ऐसे ले लिया। अब इधर से ले लेंगे हम, यहाँ से जहाँ सेंटर है उधर से ही लेना है आपको। फिर यहाँ पे निकाल देंगे इसे हम।
इस तरह से। अब यहाँ पे तीन लकीर बनाएँगे इस तरह से। इसी धागे से लेते हुए आप बना सकती हैं। यहाँ पे ले लेंगे हम। सबसे किनारे पे लेना है आपको, सेंटर देख लेना है आपको। एक, दो, तीन, ये तीसरा डबल क्रोशिया है जो इसके सेंटर पे यहाँ पे ले जाएँगे ऊपर। ऐसे लिया हमने, सावधानी से यहाँ निकालेंगे हम। एक हो गया, फिर एक एक यहाँ पे छोड़ेंगे, एक ये छोड़ दिए, दूसरा, फिर यहाँ पे ले लेंगे एक, ठीक है। बराबर करते हुए लेना आपको, ज़्यादा नहीं खींचना टाइट। फिर यहाँ पे इसे जॉइंट करेंगे, इसके नीचे इस तरह से निकाल देंगे, देखिए, ठीक है। फिर एक और ले लेंगे हम, यहाँ पे लिया हमने, और सेम दूसरे साइड भी हम इसी तरह से करेंगे, ऐसे फिर हम इसे निकाल देंगे। सेम इसी तरह से इधर भी कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। इस तरह से हमारी फेस बन के रेडी हो गई है। अब दूसरा पार्ट हम इस तरह से लेंगे, ठीक है। ये सीधा पार्ट ऊपर की ओर रखेंगे और इधर भी सीधा पार्ट ऊपर की ओर रखेंगे। तो इस तरह से अब हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया की मदद से इसकी सिलाई करना शुरू करेंगे। ऐसे ले लेंगे, सीधा करेंगे, साइड से इस तरह से ले लेंगे। दोनों चेन को आपस में पकड़ना है आपको। और यहाँ पे इसे इस तरह से पहले गांठ लगा लेंगे। गांठ लगाने के बाद इसे हम शुरू करेंगे इस तरह से बनाना। और फिर जब थोड़ा सा जगह बच जाए फिर हम वहाँ से इसके अंदर रुई भरेंगे, ठीक है। देखिए इस तरह से लेंगे, फिर दूसरी वाली चेन लेंगे, ऐसे लिया हमने, सिंगल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट वाले पे चेन में डालेंगे, इधर भी डालेंगे, नेक्स्ट वाले पे ध्यान से। उसके बाद फिर हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे। इस तरह से करते हुए राउंड घुमाएंगे। बस थोड़ा सा जगह छोड़ना है ताकि हम अंदर रुई डाल सके, ठीक है। अब इस जगह पे हम यहाँ पे रुई भरेंगे, इस तरह से लेंगे, यहाँ पे जगह छोड़ा हुआ थोड़ा सा और डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालना है आपको। इस तरह से हल्का सा ये, जैसे कि ये ऐसे लगे, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से हम इसे बंद कर देंगे।
चलिए करते हुए यहाँ सिंगल क्रोशिया करते हुए यहाँ पे हम इसे बंद कर लेते हैं। अब देखिए इसे किस तरह से लगाना है। ये जो रिंग है हमें इसके पीछे यहाँ पे चाहे तो आप सिल सकते हैं या फिर ग्लूगन से इसे चिपका लें, ठीक है। पीछे भाग पे इस तरह से रखेंगे। अगर इससे ज़्यादा मजबूती चाहते हैं तो इस तरह की जो मैंने पहने हुए हैं इस तरह के आप ले लें प्लास्टिक के, ठीक है। और उसके बाद फिर उसके रिंग बनाएं। और यहाँ पे जो मैंने इस तरह का प्लास्टिक का यूज़ किया हुआ है, ऐसा ना करते हुए जो मजबूत वाली ग्लास आती है प्लास्टिक की उससे बनाया आप, ठीक है। तो ऐसे लिया हमने और यहाँ पे इसे जॉइंट करेंगे। जॉइंट करने के बाद अब ये जो मैंने डोरेमोन का फेस बनाया है इसे हम यहाँ पे लगाएंगे इस जगह पे, इस तरह से इसे हम सिलाई करेंगे, ठीक है। इस तरह से हमने कर लिया, इसे पूरा दिखा देती हूँ आपको। ये जो दो छोटे छोटे हैं यहाँ पे हम इसे इस तरह से लगाएंगे ताकि ये हमारी पैर बन जाए। अब ये जो हमने लगाया इसे हम इस जगह पे लगाएंगे। यहाँ से एक दो तीन चौथा छोड़ते हुए चार डबल क्रॉस यहाँ पे जो पैटर्न है इसे हम छोड़ेंगे। देखिए ए यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जहाँ पे भी लगाएंगे बीच में तो एक दो तीन और ये चार छोड़ते हुए इधर लगाएंगे पाँचवें नंबर पे, और इधर भी लगाएंगे हम पाँचवें नंबर पे अगर इधर से काउंट करते हुए, ठीक है। तो इस तरह से इसे लगा लेंगे, दो पैर इधर लगा लेंगे और इसे यहाँ सिलते हुए इसे कर लेंगे और इसे गले में इस तरह से बांधना है आपको। पीछे किया पूरा कर लेती हूँ फिर दिखाती हूँ आपको, ठीक है। तो समझ में आ गया कि कहाँ क्या करना है, इधर पीछे चिपकाना है, इसे इस भाग पे सिलना है, यहाँ पे ऐसे मैं सिल लेती हूँ फिर दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए हमारी ये पेंसिल बॉक्स डोरेमोन बन के रेडी हो गई। पेंसिल या कुछ भी इसके ऊपर आप रख सकती हैं इस तरह से। इसलिए हमने इसे आपको टांगना है और इसके अंदर इस तरह से हम रख देंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या किया देखिए, ये जो ग्लूगन है इसे ग्लूगन को मैंने यहाँ से लाइटर से जलाते हुए इसमें लगा लिया। गन की ज़रूरत नहीं है, गन लेंगे फिर उसे गर्म करेंगे तो वो ज़्यादा टाइम लग जाता है। बस शॉर्टकट तरीका है, बस इसे ले इसे जलाएं और यहाँ पे लगा लीजिए, जल्दी जल्दी ये काम हो जाएगा आपका ये, ठीक है। तो इस तरह से देखिए हमारी प्यारी सी क्यूट से बन के रेडी हो गई। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं कुछ न्यू वीडियो के साथ। Thank you.